Railway recruitment board के द्वारा अब बहुत ही जल्द मींस कभी भी railway रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा notification रिलीज़ किया जा सकता है न्यू वैकेंसीज railway की 2023 के लिए। क्योंकि आपको पता होगा, अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं तो मैंने आपको बताया था कि अप्रैल मंथ तक कोई भी वैकेंसी notification railway की तरफ से रिलीज़ नहीं किया जाएगा। अप्रैल मंथ के बाद टाइमिंग फिक्स नहीं है, डेट फिक्स नहीं है, मंथ कुछ नहीं पता है कि किस मंथ में रिलीज़ होगा, लेकिन अप्रैल मंथ लगभग निकलने को है। इसके बाद आपका railway भर्ती का notification कभी भी रिलीज़ हो सकता है, लेकिन लास्ट तक यानी नवंबर से पहले, नवंबर से पहले आपका notification railway का आ जाएगा। ओके, सो ऐसे में आपको पता होना चाहिए कि railway में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने चाहिए, क्या आपको तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि जो कैंडिडेट काफ़ी टाइम से तैयारी कर रहे हैं उनको काफ़ी अच्छे से नॉलेज होगी और तैयारी भी काफ़ी अच्छी होगी। लेकिन बहुत से कैंडिडेट ऐसे भी होते हैं जो लास्ट टाइम या लास्ट मोमेंट पर उनको पता चलता है कि अब कुछ दिनों बाद इसका notification आएगा, तब उनको लगता है कि हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहिए, क्या करना होगा। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगी कि कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होंगे RRB ntpc पोस्ट के लिए। RRB ntpc की जो भर्ती रहती है, इसमें पोस्ट जो रहती है वो ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट दोनों लेवल की पोस्ट इसमें रहती हैं। तो मैं आपको इस video में अभी RRB ntpc के लिए आपको कौन-कौन से subject पढ़ने होते हैं, कौन सा किस तरह का आपका जो एग्ज़ाम है वो होता है, पैटर्न क्या होता है, क्योंकि जो railway भर्ती होती है इसमें C B T one, C B T two होता है एंड सी बी ए टी भी होता है। तो किस पोस्ट के लिए आपको कौन सा, अ, सी बी टी वन देना होता है या सी बी टी टू देना होता है या सी बी ए टी देना होता है। कुछ पोस्ट ऐसी भी है जहाँ पर टाइपिंग स्किल टेस्ट भी होता है। तो आपको कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, किस subject से कितने कितने क्वेश्चंस किए जाते हैं, कितना टाइमिंग आपको दिया जाता है, कौन कौन सी स्टेजेस हैं RRB ntpc की, किस पोस्ट के लिए कितनी स्टेजेस से आपको गुजरना होगा, सारी जानकारी आपको इस video में दूंगी। सो, अगर आप railway वैकेंसी का वेट कर रहे हैं RRB ntpc पोस्ट के लिए तो video को एंड तक देखेगा और video अगर आपको पसंद आए तो video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। सो Friends, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. पहले हम यहां पर देख लेते हैं कि पोस्ट कौन-कौन सी होती है RRB ntpc में। तो इसमें जो पोस्ट रहेंगी ट्वेल्थ लेवल की अगर हम बात करें तो इसमें junior clerk cum typist, accounts clerk cum typist, junior time keeper, train clerk and commercial cum ticket clerk. ये रही आपकी, अ, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की यानी ट्वेल्थ लेवल की पोस्ट। इसके बाद अगर हम ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट देखें तो इसमें आपकी traffic assistant, goods guard, senior commercial cum typist, uh, ticket clerk, senior clerk cum typist, junior account assistant cum typist, senior time keeper, commercial apprentice and station master.
सो, इसमें आपकी ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट लेवल दोनों लेवल की पोस्ट रहती हैं। ओके अगर हम बात करें इसके सिलेक्शन, क्योंकि हम सब्जेक्ट्स, ये जो वीडियो बनाया है ये आपके लिए सब्जेक्ट्स को लेकर के है, क्योंकि काफ़ी कमेंट्स पे आ रहे थे कुछ वीडियोस पर कि हमको क्या सब्जेक्ट स्टडी करना होगा, क्या पढ़ाई करनी होगी, कौन-कौन से सब्जेक्ट किस पोस्ट के लिए हमें पढ़ने होंगे। तो अभी मैं RRB ntpc की बात करूंगी, ठीक है। अब RRB ntpc की चाहे ट्वेल्थ लेवल की पोस्ट हो चाहे ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट हो, सभी पोस्ट के लिए जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा वो तो आपका सेम रहेगा, लेकिन जो सी बी टी टू है वो पोस्ट, जो सी बी टी टू के बाद में जो स्टेजेस रहती हैं वो डिफरेंट रहती हैं। एंड सी बी टी टू का लेवल अलग रहता है। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो पोस्ट रहेगी उसके लिए ट्वेल्थ लेवल का स्टैंडर्ड रहेगा एंड जो ग्रेजुएट लेवल की रहेगी उसके लिए ग्रेजुएट लेवल का स्टैंडर्ड रहेगा। ओके, सो RRB ntpc में जो सिलेक्शन प्रोसीजर है इसमें सबसे पहले आपका सी बी टी वन होता है, फर्स्ट स्टेज सी बी टी एग्जामिनेशन, जिसमें आपसे general awareness, mathematics and general intelligence and reasoning, इन तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चंस किए जाते हैं। जनरल अवेयरनेस से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन किए जाते हैं फोर्टी, मैथमेटिक्स से थर्टी क्वेश्चन आते हैं, जनरल इंटेलिजेंस एंड reasoning से थर्टी क्वेश्चन आते हैं। टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं सी बी टी फर्स्ट में। First stage computer based test में आपका हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं। टाइमिंग नाइन्टी मिनट की इसमें टाइमिंग दी जाती है, मींस डेढ़ घंटे का आपको टाइम दिया जाता है। लेकिन जो पी डब्ल्यू बी डी कैंडिडेट हैं उनके लिए एक सौ बीस मिनट की टाइमिंग रहती है, दो घंटे की टाइमिंग इसमें दी जाती है। सी बी टी वन में नेगेटिव मार्किंग भी होती है, वन थर्ड मार्क माइनस किया जाता है अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं। एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चन रहते हैं, मीन्स आपको एक क्वेश्चन के फोर ऑप्शंस दिए जाएंगे, आपको करेक्ट आंसर को टिक करना होगा। अगर आप रॉन्ग करेंगे तो वहां पर आपका मार्क माइनस किया जाएगा, one third mark. So answer आपको केयरफुली देना है। ओके, सो सी बी टी वन के लिए किसी भी सब्जेक्ट यानी किसी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, सी बी टी वन सभी के लिए देना होता है। सो ये तीन सब्जेक्ट्स हैं, general awareness, mathematics, general intelligence and reasoning. ये आपको अपने इनकी कमांड यानी इन पर आपको अच्छे से तैयारी करनी होगी। सी बी टी वन क्लियर करने के बाद आपका होता है C B T two. C B T two जो रहेगा ये भी एमसीक्यूज टाइप्स रहता है और इसमें भी क्वेश्चन सेम सब्जेक्ट से ही आते हैं, सेम टॉपिक से ही आते हैं, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो बढ़ जाते हैं। जैसे जनरल अवेयरनेस, इसमें अब आपके फिफ्टी क्वेश्चन किए जाते हैं, ठीक है। स्टेज फर्स्ट जो थी सी बी टी की उसमें फोर्टी क्वेश्चन थे जनरल अवेयरनेस के, सी बी टी टू में जनरल अवेयरनेस के फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे। मैथमेटिक्स से थर्टी फाइव क्वेश्चन आएंगे, यहाँ पर भी फाइव क्वेश्चन बढ़ गए। And general intelligence and reasoning में भी थर्टी फाइव क्वेश्चन आएंगे, सो इसमें भी फाइव क्वेश्चन बढ़ गए। टोटल वन ट्वेंटी क्वेश्चन किए जाते हैं। सब्जेक्ट्स वही हैं, थोड़ा परसेंटेज बढ़ गया। एंड सी बी टी टू जैसा कि मैंने बताया ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट है, तो लेवल आपका जो स्टैंडर्ड है वो अलग रहेगा।
Subject same रहेंगे एंड मार्किंग भी सेम रहेगी, कितने क्वेश्चन आने हैं वो भी सेम रहेगा। टाइमिंग भी आपको जो सी वी टी वन में थी सेम वही टाइमिंग रहेगी, 90 मिनट की टाइमिंग एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 120 मिनट की टाइमिंग, यानी दो घंटे की टाइमिंग पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए और डेढ़ घंटे की टाइमिंग आपको नॉर्मली दी जाएगी। यहाँ पर भी नेगेटिव मार्किंग रहती है, यहाँ पर भी नेगेटिव मार्किंग में वन थर्ड मार्क माइनस किया जाता है अगर आप रॉन्ग आंसर देते हैं। So C V T one and C V T two सभी पोस्ट के लिए रहेगा। ओके, सब्जेक्ट्स हमने देख लिए, आपको कौन कौन से सब्जेक्ट्स की तैयारी करनी है, general awareness, mathematics, general intelligence and reasoning. इसके बाद होता है सी बी ए टी। कुछ पोस्ट के लिए सी बी ए टी रहेगा। कौन कौन सी पोस्ट के लिए रहेगा? जैसे C V T, C V T one और सी वी टी टू, ये तो सभी पोस्ट के लिए है। जैसे ही आप C V T two cross करते हैं, क्लियर करते हैं, तो कुछ पोस्ट के हिसाब से स्टेज डिवाइड हो जाती हैं। जैसे C V A T and typing test होता है, तो सी वी ए टी किन पोस्ट के लिए रहेगा? Traffic assistant and station master. अगर आप ये दो पोस्ट के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका सी वी ए टी भी एग्ज़ाम होता है, एक टेस्ट होता है जिसका फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। और ये टेस्ट सिर्फ traffic assistant and station master, ये दो पोस्ट के लिए रहता है। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है सी वी ए टी में। ओके, सो ये दो पोस्ट के लिए अगर आप कर रहे हैं तो आपका सी वी ए टी होगा। और अगर आप इन दो पोस्ट के अलावा अदर पोस्ट के लिए कर रहे हैं जिसमें कि junior clerk cum typist, accounts clerk cum typist, junior time keeper, senior clerk cum typist, junior accounts assistant cum typist, senior time keeper, अगर इनमें से किन्हीं पोस्ट के लिए कर रहे हैं तो आपका यहाँ पर टाइपिंग स्किल टेस्ट होता है। क्लियर हुआ? यानी RRB ntpc में C V T one, C V T two ये सभी के लिए देना है। एंड सी वी टी टू के बाद जैसे ही जो नेक्स्ट स्टेज आएगी वहां पर सी वी ए टी हो जाएगा traffic assistant and station master के लिए। एंड टाइपिंग टेस्ट के लिए कुछ पोस्ट अभी हमने देखी, ये सारी पोस्ट रहेंगी। ओके, इसके बाद आपका होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रहता है, मेडिकल टेस्ट वगैरह रहता है। अब हम इसमें सिलेबस देख लेते हैं कि हमने सब्जेक्ट देख लिए general awareness, mathematics and general intelligence and reasoning. तो इसमें एक लेवल देख लेते हैं, सी वी टी वन का देखेंगे पहले। C T, C V T one का आपका सिलेबस क्या रहेगा? तो मैथमेटिक में आपका number system, decimal, fraction, L C M, H C F, ratio, proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest and profit and loss, elementary algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics, ये आपका मैथमेटिक्स से रहेगा स्टेज फर्स्ट में। जनरल इंटेलिजेंस एंड reasoning जो स्टेज फर्स्ट का रहेगा उसमें completion of number and alphabetical series, coding, decoding, mathematical operations, similarities and differences, relationships, analytical reasoning and jumbling, Venn diagram, puzzle, data sufficiency, statement, conclusion, statement, courses of action, decision making, maps. ये आपके जनरल इंटेलिजेंस एंड reasoning का रहेगा स्टेज फर्स्ट का। इसके बाद है जनरल अवेयरनेस। इसमें आपसे current events of national and international importance, games, sports, arts, culture of India, Indian literature, monuments and places of India, general science and life science, and इसमें आपका history of India and freedom struggles, physical, social and economics geography of India and world, Indian polity, development including space and nuclear programme of India, ये आपसे क्वेश्चन किए जाते हैं। सो, ये रहा आपका पूरा सी बी टी वन का सिलेबस। इसके बाद अगर हम सी बी टी टू की बात करें तो सी बी टी टू में भी सेम रहता है, बस आपका लेवल यानी स्टैंडर्ड चेंज हो जाता है, थोड़ा सा हाई रहेगा इसमें। सेम सब्जेक्ट्स हैं, mathematics, general intelligence and reasoning and general awareness. Topics भी सेम ही रहेंगे, बस थोड़ा सा आपका लेवल हार्ड रहेगा इसमें और क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे, इतना ज़्यादा भी नहीं, लेकिन हाँ थोड़ा सा आपका रहेगा, क्योंकि स्टेज वन स्टेज टू रखे ही इसीलिए कि जो स्टेज वन क्लियर करे वही स्टेज टू में जाए, वहाँ से क्लियर करे। ओके, सो ये आपका पूरा सिलेबस रहेगा C B T one and C B T two का। कौन सी पोस्ट के लिए कितने स्टेजेस से गुजरना होगा वो मैंने आपको बता दिया। साथ ही में अगर आप मेडिकल स्टैंडर्ड की बात करें कि किस पोस्ट के लिए कौन सा मेडिकल स्टैंडर्ड रहता है और मेडिकल स्टैंडर्ड होता क्या है रेलवे में, आप उसके लिए फुलफिल है या नहीं करते हैं मेडिकल स्टैंडर्ड जो भी रिक्वायरमेंट है, इस पर मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है वीडियो, सारे स्टैंडर्ड्स बताए हैं। पोस्ट वाइज आपको रेलवे में किस पोस्ट के लिए कौन सा मेडिकल स्टैंडर्ड रहता है और उस स्टैंडर्ड में क्या मांगा जाता है या क्या रखा जाता है, आप उसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं, बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अगर आपने विजिट नहीं किया है वो वीडियो, आई बटन पर या फिर एंड स्क्रीन पर मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगी या कम्युनिटी में मैं आपको शेयर कर दूंगी, क्योंकि रेलवे की वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है। अब ऐसे में आपको पता होना चाहिए किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबिलिटी रखते हैं। रिटन एग्जामिनेशन क्लियर कर लेते हैं, सब कुछ आप क्लियर करते हैं, लेकिन मेडिकल में जाने पर जब आप क्लियर नहीं करते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत दुख होता है। तो इसके लिए आप उस वीडियो को विजिट कर लीजिएगा, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। अदर किसी टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं। Thank you.